Hello everyone, welcome to my YouTube channel Parvati blog. आज हम बनाने जा रहे हैं बहुत ही स्पेशल और बहुत ही स्वादिष्ट रेसिपी जो सबको पसंद आती है, सबकी फेवरेट होती है। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। हमने कढ़ाई गर्म होने के बाद उसमें सरसों का तेल डाल दिया है। उसके बाद थोड़ा सा जीरा ऐड करेंगे। जीरा को ब्राउन होने देंगे। जीरा ब्राउन होने ही वाले हैं बस। उसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे कटे हुए प्याज। तो चलिए प्याज ऐड कर लेते हैं। प्याज को अच्छे से तेल में मिक्स कर लेंगे, इसे ब्राउन होने देंगे हल्का सा। चला लेते हैं सब्ज़ी को। बहुत ही टेस्टी सब्ज़ी बनती है ये और बहुत लोगों को पसंद आती है, बहुतों की फेवरेट होती है। तो ये सरप्राइज़ है कि हम आज क्या बना रहे हैं, आप देखते जाइए वीडियो को और वेट करिए क्या बनने वाला है। ब्राउन होने के बाद प्याज, उसके बाद हम इसमें क्या ऐड करेंगे, कटे हुए लहसुन ऐड किए हैं। लहसुन को भी हमने स्लाइस में काटे हैं लंबे लंबे। अब हम इसमें ऐड करेंगे मशरूम। तो जी हाँ, आज हम मशरूम की सब्ज़ी बना रहे हैं। मशरूम ऐड करने के बाद इसे अच्छे से मिक्स करेंगे और मशरूम के साथ हम क्या डालेंगे ये देखते रहिए आप। यहाँ हम ऐड कर रहे हैं हरे मटर। जी हाँ, मशरूम और मटर बहुत ही यम्मी बनता है, बहुत टेस्टी सब्ज़ी बनती है। तो मटर मशरूम की सब्ज़ी बन रही है यहाँ। तो अब हम इसे भी अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। और मिक्स करने के बाद हम इसे थोड़ी देर के लिए ढक देंगे। ढकने के बाद हम थोड़ी देर बाद देखेंगे मशरूम और मटर पकने शुरू हो चुके हैं, गलने स्टार्ट हो गए हैं।
चलिए अब हम इसमें नमक ऐड कर लेते हैं, स्वाद अनुसार नमक ऐड करेंगे और इसे भी अच्छे से सब्जी में मिक्स कर लेंगे। और उसके बाद हमने यहाँ कटे हुए टमाटर ऐड किए हैं। दो टमाटर लिए हैं मीडियम साइज़ के। ऐड करने के बाद अच्छे से मिक्स करेंगे सब्जी में टमाटर को और मीडियम फ्लेम पर हम इसे पकने देंगे। बीच बीच में चलाते रहेंगे ताकि हमारी सब्जी जले नहीं। चलिए अब मसाले निकाल लेते हैं। आधा छोटा चम्मच जीरा, आधा चम्मच गरम मसाला, दो चम्मच धनिया पाउडर, दो छोटी चम्मच और आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर, आधा छोटा चम्मच लाल मिर्च पाउडर और उसमें थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे और उसे अच्छे से मिक्स करेंगे चम्मच से और उसके बाद इसे हम सब्जी में डाल देंगे। मिक्स हो गया है मसाला, अब हम इसे सब्जी में ऐड कर लेंगे। अच्छे से मिक्स करेंगे और मसालों को हम पकाएँगे मीडियम फ्लेम पे। इस तरीके से अगर मटर मशरूम की सब्ज़ी बनाते हैं तो बहुत ही यम्मी टेस्टी लगती है, इसका टेस्ट सुपर टेस्टी होता है। तो इस तरीके से आप लोग भी बना के एंजॉय कर सकते हैं और इसे हम इस तरीके से भी खा सकते हैं बिना पानी के। इसमें अभी पानी ऐड नहीं हुआ है, मसाले अच्छे से पक चुके हैं और इस तरीके से हम इसे रोटी पराठे के साथ खा सकते हैं। और आपको अगर तरी चाहिए और मैं यहाँ तरी वाली बनाऊँगी तो थोड़ा सा हम पानी ऐड करेंगे इसमें। अच्छे से मसाले भुनने के बाद ही पानी ऐड करा जाता है सब्जी में। तो चेक कर लेते हैं, अच्छे से पक गए हैं मशरूम भी और मटर भी। आप चाहे तो ऐसे खाइए या फिर थोड़ा सा पानी ऐड करके इसमें करी बनाइए, मतलब तरी, और उसको आप एंजॉय कीजिए। ये देखिए मैंने यहाँ थोड़ा सा पानी ऐड किया, बहुत ज़्यादा पानी ऐड नहीं किया है। और इसे अच्छे से मिक्स करेंगे और मीडियम फ्लेम पे थोड़ी देर के लिए पकने देंगे।
ढक देंगे सब्ज़ी को थोड़ी देर के लिए और थोड़ी देर बाद देखेंगे हम। ये देखिए सब्ज़ी हमारी बहुत ही यम्मी टेस्टी बन के रेडी है। अगर मेरी ये रेसिपी आपको पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक शेयर कमेंट कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि और जो भी मैं वीडियो लेकर आऊँ उसका नोटिफिकेशन आपको मिल सके और आप सबसे पहले वॉच कर सके। तो एंजॉय कीजिए इस तरीके से सर्दियों के मौसम में मटर मशरूम की सब्ज़ी। Thank you for watching.